तो जीमेल का password change करना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बस आपको इस लास्ट तक इस वीडियो को देखना है।
गूगल पे चले जाना है, यूट्यूब पे चले जाना है, जहां आपका मन हो वहां पर आप चले जाओ। अभी हम जा रहे हैं गूगल पे, ठीक है। गूगल पर जाने के बाद आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन दिखेगा आपके नाम का। अगर आपने फ़ोटो लगाया होगा तो आपका फ़ोटो दिखेगा, अगर आपने फ़ोटो नहीं लगाया होगा तो आपको आपका फ़ोटो नहीं दिखेगा, ठीक है। यहाँ से मैं चेंज भी कर दूंगा तो कोई दिक्कत नहीं है, सभी में आपको सेम प्रोसेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने आपका नाम आ जाएगा, अगर आपका जो भी जीमेल है वो आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सभी के फ़ोनों में मैनेज योर गूगल अकाउंट, ठीक है। उसके बाद आपको मैनेज योर गूगल अकाउंट पर क्लिक करना है। मैनेज योर गूगल अकाउंट पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, home, personal information, data and privacy, security, people and sharing, privacy and subscriptions. तो यहाँ पर जो है password change करने के लिए आपको क्या करना है, जो मैं स्टेप्स बताऊंगा सेम टू सेम आपको फॉलो करना है। यहाँ से बहुत ही आसान होने वाला है। यहाँ से आपको आ जाना है होम के बगल में आपको दिखेगा पर्सनल इंफॉर्मेशन, ठीक है। तो पर्सनल इंफॉर्मेशन में आपको आ जाना है। जैसे ही आप पर्सनल इंफॉर्मेशन में आप एंटर करोगे उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके पूरा नीचे आ जाना है। जैसे आप नीचे आओगे आपको एक ऑप्शन दिखेगा password का। तो यहाँ से हम password यहीं से हमारा चेंज होगा। आपको यहाँ पे password दिखेगा नहीं कि आपका क्या password है, लेकिन आपका जो password है यहाँ से चेंज हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले password change करने के लिए आपको क्या करना है, password वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो आप जैसे ही password वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे देन आपको यहाँ पर ऑप्शन आएगा एंटर योर password और शो password, ठीक है। नीचे आपके सामने एक ऑप्शन आएगा फॉरगेट password और नेक्स्ट का। तो फॉरगेट password पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप फॉरगेट password पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको नीचे आना है, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है यूज योर फिंगरप्रिंट, फेस और स्क्रीन लॉक, यानी कि आपके फ़ोन में अगर कोई स्क्रीन लॉक लगा है, फिंगरप्रिंट लगा हुआ है, तो सबसे पहले आपको वेरीफाई करना पड़ेगा कि आप रियल में आपका ही फ़ोन है, आपकी ही आईडी है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो आपको ब्लैक स्क्रीन दिख रहा होगा। यहाँ पर आपको आपका पैटर्न डाल देना है, जो भी आपके मोबाइल का पैटर्न लॉक हो। उसके बाद देख सकते हो तुरंत आ चुका है यहाँ पे न्यू password, कंफर्म password, ठीक है। न्यू password अब किस तरीके से यहाँ पे करना है वो चीज़ मैं आपको बतला देता हूँ। काफ़ी लोग यहीं से वीडियो छोड़कर चले जाएंगे। इसके आगे भी कुछ प्रोसेस है जो आप करोगे तभी आपका password सेव होगा, अदरवाइज आपका password सेव नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, न्यू password में जो भी आप password रखना चाहते हो आपको डाल देना है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं न्यू password डालूंगा, उसके बाद नीचे जो है आपको कंफर्म न्यू password, जो सेम password आपने ऊपर डाला वही सेम password आपको नीचे डालना है, ठीक है। तो ये password मैं सबसे पहले अपने फ़ोन में डाल लेता हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस तरीके से जो है फिर आपको सही करना है, यानी कि किस तरीके से आपको सेव करना है नया password. सो, मैंने यहाँ पर password डाल दिया है। password डालने के बाद आपको करना है यहाँ पर चेंज password, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हो क्या लिखा आया है, you all stay Stay signed in on this devices after devices after the log in, ठीक है। तो यहाँ पर the device that you are on now, मतलब कि आपने जो इस password को अभी सेट किया है वो आपका इसी डिवाइस का है। तो Xiaomi 11 Lite यहाँ पर मेरे फ़ोन का नाम है, आपको आपका फ़ोन का नाम दिखाया जाएगा। उसके बाद you can sign out of any devices that's connected with your account by visiting your device in your setting, ठीक है। यानी कि दोस्तों आपका अगर कोई और भी डिवाइस में अगर password लॉगिन है तो यहाँ पर आप इसी फ़ोन से वहां पर जो है उसे लॉग आउट कर सकते हो, ठीक है। चेंज password पर आपको क्लिक करना है, password चेंजिंग किया गया। उसके बाद देख सकते हो नीचे लिखा हुआ आ गया यहाँ पर we keep your account protected, take a minute to review important security setting in security checkup, ठीक है। तो आपको गेट स्टार्टेड करना है। जो लोग वीडियो छोड़कर चले गए होंगे उनको तो यहाँ पे प्रॉब्लम होने वाली है, जिन्होंने यहाँ पर नहीं छोड़ा होगा उनको यहाँ पर सेफ होगा, ठीक है। सो दोस्तों आपको क्या करना है, एक चीज आपको करना है, फोन नंबर आपको अपना डाल देना है, ठीक है। ऐड करके यहाँ से आप अपना फोन नंबर डाल देना। उसके बाद जो है, उसके बाद यहाँ पर रिकवरी ईमेल भी आप एक अपना डाल देना, ठीक है। और ये सारी चीजें डालना ताकि अगर आप भविष्य में।